mahagathbandhan में सीटों के बंटवारे को लेकर बीते कुछ दिनों से बिहार की सियासत सुर्खियों में है। mahagathbandhan की ओर से टिकट नहीं मिलने के बाद अब छात्र नेता kanhaiya kumar begusarai सीट से ही cpi की टिकट पर lok sabha chunav लड़ेंगे। इसकी घोषणा cpi की बिहार इकाई के सचिव सत्यनारायण सिंह ने पटना में की है। kanhaiya kumar की दावेदारी के बाद अब begusarai lok sabha सीट का मुकाबला काफी दिलचस्प हो गया है, क्योंकि यहाँ अब त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिलेगा। एक ओर bjp के फायर ब्रांड नेता giriraj singh होंगे तो दूसरी ओर मोदी लहर में भी अपनी छाप छोड़ने वाले राजद के tanveer hasan और इधर युवाओं के बीच अपनी पहचान बनाने वाले जेएनयू के छात्र नेता रह चुके kanhaiya kumar. मतलब साफ है कि सीधे तौर पर भले ही नहीं, परोक्ष रूप से तेजस्वी यादव से ही भिड़ने को kanhaiya kumar तैयार हो गए हैं। राजद के एक नेता ने बताया कि kanhaiya kumar का नाम कभी भी हमारी पार्टी की तरफ से चर्चा में नहीं था। हालांकि राजद प्रवक्ता मनोज झा ने यह बताया कि mahagathbandhan में राजद की टिकट पर cpi माले का एक उम्मीदवार चुनाव लड़ेगा। हालांकि राजद नेता का यह भी कहना है कि तेजस्वी यादव kanhaiya kumar को पसंद नहीं करते, क्योंकि जब कभी भी उन्होंने छात्र नेता को फोन किया तो उसने उसका जवाब नहीं दिया। बता दें कि 2016 में जेएनयू देशद्रोह विवाद के बाद जब kanhaiya kumar बिहार गए थे, तब लालू यादव ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया था। लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री वर्तमान में भ्रष्टाचार के आरोप में जेल की सजा काट रहे हैं और तेजस्वी यादव प्रभारी हैं। सूत्रों का कहना है कि पार्टी के भीतर एक आशंका है कि कुशल संचालक कन्हैया लालू यादव के बेटे तेजस्वी की जमीन हथियाकर राजनीति में आगे न बढ़ जाएं। माना जा रहा है कि kanhaiya kumar की उम्मीदवारी को अन्य वामपंथी दल भी अपना समर्थन देंगे। वह संयुक्त लेफ्ट दलों के साझा उम्मीदवार होंगे। इससे पूर्व cpi के केंद्रीय नेताओं से लेकर राज्य नेतृत्व यह उम्मीद लगाए बैठी थी कि राजद kanhaiya kumar को mahagathbandhan का उम्मीदवार बनाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। राजद के इसी स्टैंड को देखते हुए cpi ने फैसला लिया कि वह इस सीट पर चुनाव लड़ेगी और kanhaiya kumar ही उनके उम्मीदवार होंगे। दरअसल बिहार के begusarai को एक जमाने में लेफ्ट खासकर cpi का गढ़ माना जाता था। इस संसदीय सीट पर कई बार पार्टी के उम्मीदवारों ने ही जीत का परचम लहराया, मगर 90 के दशक के बाद cpi कमजोर होने लगी। लेफ्ट की जीत अब राजद के समर्थन पर निर्भर होने लगी। राजद के समर्थन से ही वाम दलों की जीत ही संभव होती थी। हालांकि पिछले कई महीनों से यह अटकलें लगाई जा रही थी कि कन्हैया mahagathbandhan के उम्मीदवार होंगे, लेकिन।